Hello friends, welcome to Study Mode twenty four seven. आज हम लोग bihar police constable जिसका एग्जाम 21 मार्च को प्रथम पाली में हुआ है, उसका आज हम लोग answer key करने वाला है। यहाँ पे आप लोग को 100% शुद्ध आंसर आप लोग को मिलेगा। अगर आप लोग एग्जाम दिए हैं तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग को कितना सही हुआ, ताकि इससे आप लोग को सही कट ऑफ का मालूम चल सके। तो चलिए बिना देर के हुए क्वेश्चन हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोग को न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन करा, फर्स्ट क्वेश्चन था कायांतरिक चट्टानों पर पतरन का क्रिया से अभिप्राय है। तो इसका सही जवाब है कुछ शैलों में कणों या खनिजों को सतह या रेखाओं के रूप में व्यवस्थित हो जाना। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब है। अगर ऑप्शन नंबर आप लोग बी मारे हैं तो आपको बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है one plus W plus W square plus W cube plus dot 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 plus W के पावर सौ है, तो यदि इकाई का सममिश्रित घनमूल डब्ल्यू है तो इसका मान क्या होंगे? तो इसका मान होंगे जीरो। अगर आप लोग जीरो मारे हैं तो आप लोग को बिल्कुल सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बिहार राज्य में प्रति वर्ष 2017 से 18 में कुल कृषि साख प्रवाह के प्राप्ति इसके लक्ष्य की तुलना में कितनी पर प्रतिशत थी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी छिहत्तर प्रतिशत। अगर आप लोग छिहत्तर प्रतिशत मारे हैं तो आप लोग को बिल्कुल सही है। कमेंट्स बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा कि आप लोग को कितना सही हुआ, ताकि इससे कट ऑफ का अंदाजा लगाया जा सकता है। ने, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा निम्नलिखित में से मैथिली शरण गुप्त की रचना नहीं है। तो ये पथिक है जो कि मैथिली शरण गुप्त की रचना नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है if tan inverse x plus tan inverse one बटा x then d by d x. तो देखिए इसका आंसर मालूम नहीं है। अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि इसका आंसर कितना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा वह लक्षण जिन पर पांच जगत वर्गीकरण आधारित था। तो देखिए इसका आंसर है जो कि अभी बिल्कुल सही सटीक मालूम नहीं है। तो अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर इसका आंसर आप लोग बता दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। करा तंजौर के राजेश्वर शिव मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ये राजराज प्रथम ने करवाए थे। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। करा द वैल्यू ऑफ, इसका मान निकालने के लिए बोल रहा है, तो इसका हम लोग मान निकाल चुके हैं। इसका आंसर है जो कि चार आता है। अगर आप लोग चार मारे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है आपका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। करा निम्नलिखित में से किस न्यायाधीश को जनहित याचिका का प्रवर्तक माना जाता है? तो देखिए इसका सही जवाब है justice P N Bhagwati. Option number B बिल्कुल सही जवाब है, justice P N Bhagwati. Next question देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, ये इंग्लिश का क्वेश्चन है। अब इसका आंसर देखिए, इसका आंसर क्या हो जाएंगे, तो इसका आंसर है जो कि अभी ये क्लियर नहीं हुआ है। अगर आप लोग जानते हैं तो आप लोग प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बता दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इंग्लिश का जो बारह और तेरह क्वेश्चन है ये भी अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, तो आप आप लोग अगर आंसर जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किस घटना ने अमेरिका को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल कर दिया? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे पर्ल हार्बर पर जापानी सैनिक हमला। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है जो कि ये है, ये अभी बन नहीं पाया है। यह जो कि फिजिक्स का है जो कि न्यूमेरिकल है, तो यह भी नहीं बन पाया है। अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस दोष में घनत्व कम हो जाता है? तो इसका सही जवाब है रिक्त का दोष और शॉर्ट की दोष। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। अगर आप ऑप्शन नंबर बी आप लोग मारे हैं तो बिल्कुल आप लोग का सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि दिए गए चित्र में कक्षा का आकार को दर्शाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे D X square minus Y square. Option number A बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कबीर दास के पदों का संग्रह है, तो कबीर दास के पदों का संग्रह क्या है? तो इसका सही जवाब है बीजक में। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है बीजक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मेरी कविता मेरे गीत कविता संग्रह किसके द्वारा रचित है? तो ये सही जवाब है Padma Sachdev. Option number A बिल्कुल सही जवाब है पद्मा सचदेव। अगर आप लोग ऑप्शन नंबर ए मारे हैं तो बिल्कुल आपका सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये इंग्लिश का क्वेश्चन है जो कि ये सॉल्व नहीं हो पाए हैं। अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कह रहा किस वर्ष तक के लिए लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन की प्रक्रिया स्थगित कर दिया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए दो हज़ार छब्बीस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कारण निम्नलिखित में से कौन समुच्चय अपरिमित है? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे X ratio X comma seven का एक गुणक है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल इसका सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर कारण निम्नलिखित में से कौन सा प्रारंभिक प्रकूट है? इसका सही जवाब है option number D A U G, A U G. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, कौन सा भारत के राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति का सिद्धांत नहीं है? तो इसका सही जवाब है, राष्ट्रपति अपने आदेश के लिए कारण देने के लिए बाध्य नहीं है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर दिए गए मानक ऑक्सीकरण विमर्श पर विचार कीजिए। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर इसका डी सही जवाब है, Z N S plus two A G plus Z N two plus two A G. अगर आप लोग ऑप्शन नंबर डी टिक आउट किए हैं तो ये बिल्कुल आप लोग का सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा, राज्यसभा के सेवानिवृत्त होने वाले सदस्यों के संबंध में निम्न से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका सही जवाब है उनको कितनी बार भी पुनः मनोनयन हो सकता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल इसका सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है, तने में कैम्बियन कैम्बियम छल्ले की संक्रियता से पीत की ओर बनने वाली कोशिकाएं हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे द्वितीयक जाइलम। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है, द्वितीयक जाइलम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन एनआरएचएम की शुरुआत की गई थी। तो इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो इसकी शुरुआत है जो कि ये ग्रामीण जनसंख्या के वहनीय, विश्वसनीय तथा गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए की गई थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है graph of cumulative frequency distribution is called. तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग हिंदी में ओजोबोइक वक्र कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है, ओजोबोइक वक्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये बत्तीस का जो है क्लियर आंसर इसको मालूम नहीं है, ठीक है। ऐसे इसका एक्सएल बराबर एक सी हो सकता है। अगर आप लोग जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इसका सही जवाब क्या होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन का यदि के एक पूर्णांक है तथा इतना का मान इतना दिया हुआ है तो के का न्यूनतम संभव मान क्या होंगे? तो इसका सही मान हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी सेवन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है एक क्वेश्चन था इंग्लिश का, choose the correct answer to the question whom does the speaker is Sujata Bhatt voice of unword girl address. तो इसका सही जवाब हो जाएंगे क्या? इसका सही जवाब हो जाएंगे मदर। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है मदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा निम्न में से प्रमुख बहुलवादी हैं, तो ये कौन है? इसका सही जवाब हो जाएंगे, अगर आप लोग जानते हैं तो ये सही जवाब इसका बताइएगा, ये अभी क्लियर आंसर मालूम नहीं हो पाया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा उत्पन्न स्वयं स्वयं परिहरी क्रांति किस विद्या की रचना है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? इसका सही जवाब हो जाएंगे रिपोर्ताज। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है रिपोर्ताज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा बाजार का उप बाजार नहीं है? तो यह साधन बाजार है जो कि नहीं है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है, साधन बाजार। अगर साधन बाजार आप लोग टिकट किए हैं तो बिल्कुल आप लोग को सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है केल्विन चक्र में CO2 का प्राथमिक ग्राही कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे R U B P. Option number B बिल्कुल सही जवाब है, आर यू बी पी. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए ये कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, ये था जो कि एक क्वेश्चन था। अगर इसका आंसर आप लोग जानते हैं तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा बिहार में 2016-17 में कृषि विपणन समितियों की संख्या कितनी है? तो इसकी संख्या कितनी है आप लोग अगर जानते हैं तो ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। इसका एग्जैक्ट मालूम आंसर अभी मालूम नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए ये था जो कि आरेख था, घनात्मक दिशा में समरूप त्वरण को प्रदर्शित करता है, संकेतों को समान अर्थ है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, कह रहा दिल्ली के किस सुल्तान ने स्वयं को नियामत एक खुदाई कहा था? तो ये बलबन था जो कि अपने आप को नियामत एक खुदाई कहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा बी के चौथे इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्या होगी। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी दो जीरो जीरो और माइनस वन बटे टू। अगर आप लोग सी मारे हैं तो बिल्कुल आप लोग का सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा डॉक्टर कृष्ण कुमार ने सन 2004 से 2010 तक किस शिक्षा संस्थान में निदेशक के पद पर कार्य किया? तो ये एनसीईआरटी के शिक्षा के निदेशक में कार्य कर थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर यहाँ पे फिल इन दी ब्लैंक्स करने के लिए बोल रहा है, ये इंग्लिश का क्वेश्चन है। ठीक है, अगर आप लोग जानते हैं तो आप लोग इसका सही सही आंसर कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा यहाँ पे क्वेश्चन, यहाँ पे कुछ मिसप्रिंट हो गया। क्विंट सिद्धांत के अनुसार रचनात्मक प्लेट सीमाओं को भी कहा जाता है। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे अपसारी प्लेट सीमाएं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है, अपसारी प्लेट सीमाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा एड्स रोगी में न्यूनतम परितर्छी प्रतिरक्षा किस की संख्या में गिरावट के कारण होती है? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे श्वेत रुधिर कणिकाएं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है, श्वेत रुधिर कणिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 48 है जो कि एक इक्वेशन दिया हुआ है, तो बचत फलन का समीकरण क्या होगा? अगर आप लोग जानते हैं तो इसको सही सही आंसर जरूर बताइएगा। चलिए देखिए आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर 49, कह रहा गुट निरपेक्ष आंदोलन का पहला शिखर सम्मेलन कब और कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये बेलग्रेड में सन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में किया गया था। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है, बेलग्रेड सन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा दस ग्राम आर्गन गैस को सत्ताईस डिग्री तापमान पर समतापीय और उत्क्रमणीय प्रक्रमण में 10 लीटर से 5 लीटर तक संपीड़ित किया जाता है। इस प्रक्रम के लिए क्यू भी और डेल्टा ई की गणना कीजिए। तो इसका सही सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल इसका सही जवाब है। अगर आप लोग ऑप्शन नंबर सी टिक आउट किए हैं तो बिल्कुल आप लोग को सही है, एक सौ माइनस एक सौ तीन पॉइंट छः तीन पाँच कैलोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा भूगोल में क्रमबद्ध उप, उपागम द्वारा परिवर्तित किया गया। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे Alexander von Humboldt. Option number D बिल्कुल सही जवाब है, अलेक्जेंडर वॉन हुम्बोल्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा समीकरण के वास्तविक मूलों की संख्या क्या है? तो इसके मूलों की संख्या है जो कि दो है, इसके दो मूल आएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा किरचॉफ का प्रथम नियम किस संरक्षण नियम से संबंधित है? तो ये ऊर्जा संरक्षण के नियम से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रतिपादन किसने किया था? तो ये एरा एरेटास्थनीज थे जो कि भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रतिपादन किया था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के घनों का माध्य क्या होंगे? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे N into N plus one का होल स्क्वायर बटे फोर। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल इसका सही जवाब है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा कविता की परख निबंध के लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब है रामचंद्र शुक्ल हैं, जो कि कविता के परख निबंध के लेखक हैं। आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा फ्रेंड्स कि आप लोग को कितना सही हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा एक कॉलम से दूसरे कॉलम में मिलाने के लिए बोल रहा है, मैच करने के लिए बोल रहा है। तो इसका सही सही आप लोग आंसर बताइएगा, इसका अभी आंसर क्लियर मालूम नहीं है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा वंशगति के क्रोमोसोमवाद का सिद्धांत प्रस्तुत किया था। तो इसका सही जवाब है मेंडल ने किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 59 कर रहा करा choose the correct passive voice from the given sentence from the option from that follow doctors recommended frequent use of the sanitizer and hand wash. तो इसका सही जवाब हो जाएंगे frequent of sanitizer and hand wash were recommended by doctors. Option number A बिल्कुल इसका सही जवाब है। ठीक है, अगर आप लोग ए टिक आउट किए हैं तो बिल्कुल आप लोग का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारा एक परितंत्र में अपघटन की क्रिया को नियमित करने वाला कारक है। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ये सभी, यानी ताप, मृदा की नमी, अपरद की कमी, ये सभी हैं जो कि परितंत्र में अपघटन की क्रिया को नियमित करने वाला कारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा आधुनिक साहित्य के प्रवृत्तियां नामक आलोचनात्मक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही जवाब है Namvar Singh. Option number B बिल्कुल सही जवाब है, नामवर सिंह। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा choose the correct version of the simple sentences of the given compound sentence from the option. He was disobedient so the teacher punished him. तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? The teacher punished him for disobedience. Option number A बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 63। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राथमिक उपभोक्ता है? तो इसका सही जवाब है बकरी है, जो कि एक प्राथमिक उपभोक्ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा निम्नलिखित में से पृथ्वी के पेरियोडाइट परत हैं। तो इसका सही जवाब है मेंटल। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है मेंटल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा मुगल काल में उत्तर पश्चिम उत्तर पश्चिम भारत का भारत का एक महत्वपूर्ण हस्तशिल्प उत्पादन और वितरण केंद्र था। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे लाहौर। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है लाहौर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण निम्नलिखित में से कौन हार्मोन आर्तव चक्र के मध्य ने अपने उच्चतम स्तर को प्राप्त करते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे एस्ट्रोजन। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है एस्ट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा सखी वह मुझसे कहकर जाते हैं, कह तो क्या मुझको वह अपनी पथ बाघा ही पाते हैं। उपयुक्त पंक्ति में मैथिली शरण गुप्त की किस रचना उद्धृत है? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे, इसका सही जवाब आप लोग बताइएगा फ्रेंड्स। इसका सही जवाब है जो कि अभी क्लियर मालूम नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है क्वेश्चन नंबर 68, इसका कह रहा है कि the middle term in the expansion of, इसका सही जवाब, इसका प्रसार में मध्य पद क्या होगा? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे 924। अगर 924 आप लोग टिकट किए तो बिल्कुल आप लोग का सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह देखिए, कह रहा हड़प्पा के लोग किस धातु का उपयोग नहीं जानते थे? तो ये सोना है जो कि हड़प्पा के लोग हैं जो कि इनका उपयोग नहीं जानते थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा the register is normally used between people who know each other well, which is this register. तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग फैमिलियर कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है फैमिलियर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा वायु के क्षैतिज संचलन से होने वाले ताप का स्थानांतरण क्या कहलाता है? तो इसे हम लोग अभिवहन कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है, अभिवहन कहलाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरे निम्न में से कौन सा विष्णु का अवतार नहीं है? निम्न में से कौन सा विष्णु का अवतार नहीं है? तो दधीची है जो कि ये विष्णु का अवतार नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर अधिक जनसंख्या वाले देशों के समूह में से कौन सा अवरोही क्रम है? अवरोही क्रम मतलब बड़ा से छोटा, ठीक है, बड़ा से इसे छोटा के रूप में दर्शाने के लिए बोल रहा है। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे चीन, उसके बाद भारत, उसके बाद यूएसए, उसके बाद इंडोनेशिया, यानी ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा which of the following is to be omitted in the process of note making. तो इसका सही जवाब आप लोग जरूर बताइएगा, इसका आंसर अभी क्लियर मालूम नहीं है, ठीक है, कमेंट्स में आप लोग जरूर बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर अठारह सौ इकसठ के भारतीय परिषद अधिनियम के समय वायसराय कौन थे? तो ये लॉर्ड कैनिंग थे। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है, लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए एक धनात्मक ढल के पूर्ति वक्र का कारण क्या है? तो इसका आप लोग सही सही आंसर बता दीजिएगा, इसका भी आंसर अभी क्लियर मालूम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण ऑक्सीजन गैस के लिए मोलर विशिष्ट ऊष्माओं का अनुपात किसमें कंपन विधियां नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी सात बटे पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा जायसी द्वारा रचित महाकाव्य है। तो ये जायसी द्वारा क्या है? ये पद्मावत है जो कि जायसी द्वारा लिखा गया है, जो कि एक महाकाव्य है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा the entropy change the can be calculated by. तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर इसका सी है, जो कि बिल्कुल सही जवाब है। Delta A system decrease but delta A surrounding increase, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा विटामिन, इसका हिंदी क्वेश्चन देखते हैं। करा vitamin A increase in the risk of hair loss, change the voice of the sentence from active to passive. इसे एक्टिव टू पैसिव वॉइस में बनाना है, तो क्या हो जाएंगे? The risk of hair loss is increase by vitamin A. Option number D बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। करें निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है और कौन सा कथन ये प्रतिनात्मक कथन है, ठीक है। तो देखिए इसका भी आंसर अभी क्लियर मालूम नहीं है, तो आप लोग जरूर कमेंट्स में बताइएगा कि इसका सही आंसर क्या होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर भारतीय संविधान के निम्न में से कौन सा अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिक अपने मौलिक अधिकारों के रक्षा के लिए उच्च न्यायालय में याचिका दायर कर सकता है? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे अनुच्छेद बत्तीस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर भौतिक अधिशोषण में गैस के अणु ठोस के तल पर जुड़े रहते हैं, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? वांडरवॉल बल के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है, वांडरवॉल बल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर अवस्थित है? तो ये कटक में अवस्थित है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब है, कटक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण निम्नलिखित में कौन यूनानी कवि था? तो ये होमर था, जो कि एक यूनानी कवि था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है, होमर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण निम्न में से कौन सा मूल अधिकार आपातकाल के समय भी निलंबित नहीं हो सकता है? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी, जीवन की सुरक्षा का अधिकार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा कि नाभिकीय यह है जो कि नाभिकीय अभिक्रिया दिया गया है और प्रत्येक चरण में उत्सर्जित कन्या विकिरण क्रमशः है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर बी, सबसे पहले बीटा होंगे, उसके बाद अल्फा, उसके बाद गामा, बीटा अल्फा उसके बाद गामा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। करा केंद्र सूची के विषयों के संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार एवं शक्तियों को कौन विस्तृत कर सकता है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? ये हो जाएंगे जीवन के सुरक्षा का, सॉरी इसका सही जवाब हो जाएंगे संसद, ठीक है। इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? इसका सही जवाब हो जाएंगे संसद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कारण निम्न में किस यूरोपीय जाति को इंडोनेशिया में प्रभुत्व जमाने में सफलता मिली? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? ये हो जाएंगे डच। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है, डच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अर्थशास्त्र में उत्पादन का इष्टतम स्तर वहां है जहां, तो इसका ऑप्शन देखिए क्या होंगे, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे एल ए सी बराबर एल एम सी, यानी ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है, एल ए सी बराबर एल एम सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उन्नीस हजार उन्नीस सेकेंड उन्नीस इकाइयाँ बराबर होते हैं, तो ये बीस हजार नौ सौ उन्नीस इकाइयाँ के बराबर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कारण निम्नलिखित में से कौन सा यूरोप में सामंतवाद के उदय का प्रमुख कारण था? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? रोमन साम्राज्य के पतन के पश्चात बर्बर राज्यों की स्थापना। ऑप्शन में भी बिल्कुल सही जवाब है, रोमन साम्राज्य के पतन के पश्चात, ठीक है, बर्बर राज्यों की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा समानता सर्वाधिक उपयोग में लिए जाने वाला बायोरिएक्टर है, तो ये क्या है? यह है B loaded Hodge bioreactor. Option number B बिल्कुल सही जवाब है, B loaded Hodge bioreactor. Next question देखिए, करा choose the correct translation of the given sentence from the option that follow before entering the room, please wash your hand. तो प्लीज वॉश your hand, तो इसका सही सही जवाब इसका हिंदी में ट्रांसलेट करने के लिए बोल रहा है। तो इसका हिंदी में ट्रांसलेट क्या होगा? कमरे में प्रवेश करने से पहले कृपया अपना हाथ धोएं। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह एक अल्फा कण व एक प्रोटॉन की गतिज ऊर्जा समान है, उनकी तरंगदैर्ध्य अनुपात क्या है? तो देखिए इसका आंसर नहीं मालूम है, आप लोग जरूर कमेंट्स में बता दीजिएगा कि इसका सही सही आंसर क्या होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कि संवैधानिक संशोधन के अनुच्छेद चौदह, उन्नीस और इकतीस के तहत प्रदत्त मूल अधिकारों पर नीति निर्देशक तत्वों को कानूनी वरीयता प्रदान की गई? तो ये सही जवाब है बयालीस में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कारण निम्नलिखित में से किसमें अधिकतम संख्या में अगुणित इलेक्ट्रॉन है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे? देखिएगा इसको आप लोग निकाल लीजिएगा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है उलुंग चाय कौन से देश में उत्पादित की जाती है? तो ये है जो कि ताइवान में उलुंग चाय उत्पादित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा रामधारी सिंह दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार उसकी किस रचना पर मिला था? तो इसका सही जवाब हो जाएंगे उर्वशी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है, उर्वशी। और फ्रेंड्स सौवां क्वेश्चन है जो कि आप लोग के लिए छोड़ देना, तो आप लोग कमेंट्स में जरूर बताइएगा कि इसका सही सही आंसर क्या होंगे। तो चलिए ये थे जो कि 21 मार्च को प्रथम पाली में bihar police constable का जो एग्जाम हुआ उसका सही 100% सही आंसर है।